लिच्चान आउटलोग लिच्चान आपसी प्रेम दी गल प्रेम दे सिखरते जाके विशोडे दी गल ते नाल ही उस प्रमात्मां दे हुक्म बारे जीवां दे उस प्रभू दे हुक्म विच चलन बारे वी काफी गल बात आज दी गुर्बानी दे विच सनू पढ़ननू मिलेगी आउ शुरुआत करिए पौडी प्रब संसार उपाए के वस अपने किता गनते प्रबु ना पाई ये दूजे परमीता प्रबु ने जगत पैदा करके अपने वस विच रखिया होया है पर कई जीव इस गल नू पला के मायादिया ही विचारा कर दे हन एगल उना दे चितचे तेदे विच नहीं वसी हुन दी के जगत जो है प्रबु दे वस विच है ते गुरु साब संनु ए भी दस जान देने के निरियां मायादियां विचारा कीते हैं हासल नहीं हुन्दा, गनता प्रबू न पाईयाए मायादियां विचारा कीतियां प्रबू हासल नहीं हुन्दा दूजय प्रमीता, भलके फिर मायादे वेच ही पठकीदा है सत्गुर मिले आएं जीवत मरें, बुझ सच समीता शब्दे हो मैं खोई है हर मेल मिलीता गुरू दे मिलेयां जे मनुक जयों दे जी इस माया दे वल्लो मर जाए सत्गुर मिलेयां जीवत मराए बुझ साच समीता जे जयों दे जी माया वल्लो मर जावे ता ए असलियत के संसार प्रबु दे वस्विच है इस असलियत नू समझ के सच्चे प्रबु दे मेल विच मिल जन्दा है शब्दे हो मैं खोई है गुरु दे शब्दी बरकत नाल जदों कोई मनुख अपने अंदरों हो मैं नू खत्म कर पावे हर मेल में लीपता तब प्रबु दे नाल खुदा मिलाप हो जन्दा है सब किश जाने करे आप अपे विगसीता ओ प्रबु सब कुछ जानदा है सब कुछ आप ही करदा है अपना कम वेख के आप ही खुश हुनदा है सब किश जाने करे आप अपे विगसीता विगसीता तो पाव विगसना खुश होना सलोक महलाती जा सत गुरस्यों चितना लायो नाम नावस्यों मन आए त्रिग इवेहा जीवेया क्या जुग मह पाया आए जे गुरु नाल चितना लाया ते प्रबु दाम नाम मन विच ना वसया तक गुरु साव केंदे फिटे मू इस जियोन दे मनुखा जनम विच आके फिर की खटया माया खोटी रास है एक चसे महें पाज लहें जाए अथों शुड की तन से आ होए बदन जाए कुमलाए ए माया खोटी पुंची है गुरु साव केंदे इदा पाज तां एक पलक विच ले जन्दा है जे कर ए गुवाच जाए इदे गम नाल सरीर काड़ा हो जन्दा है मू कुमला जन्दा है माया सानू किन्ना का खोश रख सकती है इना पंक्तियां दे विच्चों असी समझ सकती है उसानू उन्ना चर खोश रख सकती है जिन्ना चर उसाठे कोल है, साठे नाल है इत्थों तक के जदो मनुख माया दे बदले कोई चीज खरीददा भी है जिन्ना को उन्नों चीज मिलन दा चाह हुंदा है चीज खरीदन दी खुशी हुंदी है थोड़ी बहुत माया दे खुसन दी खुसन दा दुख भी उदे अंदर हुंदा है उँ महसूस करता है जिदों उँ माया जीदे तो चीज खरीदी है उन्नों हो दिन्दा है सिर्फ बड़े चितन जड़े लोक ने उस अहसास नो महसूस कर पूंदेने बोता करके आम सदारन मनुखदा उ जो गम है हलका जहा उ चीज मिलन दे चाहे ठां दब्या रह जन्दा है परे ने की अंदर उदे उ गम हुंदा ने सो ए माया दी माया दा जो पाज है एक पल विच ले जन्दा है जदों ए सड़ी तो खुस दी है सड़ा सरीर काड़ा हो जन्दा है ते मू कुमला जन्दा है जिन सत गुर स्यों चित लाया तिन सुख वस्या मन आई हर नाम त्यावै रंग स्यों हर नाम रहे लिव लाये जिना मनुखा ने गुरू नलचित जुड़या उना दे मन विच शांती आवस्दी है तिन सुख वस्या मन आई ओ प्यार नाल प्रभु दा नाम सिमर देहन प्रभु नाम विच सुर्त जोड़ी रख देहन नानक सत्गुर सोतन सुपया जे जी महरह आसमाए रंग तिसे को अगला वनी ही चड़ाए चड़ाए ये नानक ए नाम तन प्रभु ने सत्गुरु नु सौंपया है ये तन गुरु दे आत्मा विच रचिया होया है जो मनुख गुरु तो नाम तन लेंदा है उससे नु नाम रंग बहुत चड़ाए ते ए रंग नित चमकदा है दुना चवना हुंदा है इस सलोक देज़े जेसी मुख पाव दी गल करिये यह सुख दी अनन्द दी खुशी दी गल हुई है एक खुशी ओ है जो माया तो मिल दी है जो थोर चीरी है जो माया दे खुसन दे खतम हो जन्दी है एक खुशी ओ है जो सत्गरू दे मिलाप नाल प्रभु नुपा के मिल दी है जड़ी सथाई है जदो एक बार मिल जावे ते फिरो दूनी चौनी हुंती रहें दी है कदे खुस दी नी महलाती जा माया होई नागनी जगत रही लपटाए इसकी सिवा जो करे तिस ही कव फिर खाए सपदी फितरत मनी गई है डंग मारना अक्सर आपां एक कहावत सुन देया कि सपदे पुतानों दुद ने प्याई दा उननों दुद प्याई ये थे ओहो दुद प्याउन वाले नू ही डस जान देने एहसान फरामोशी कर देने इस माया वी एक सपनी है जिड़ी के जगतनों चंबडी होई है गुरू साब कहें दे जिड़ा भी इस माया दा गुलाम बन दा है इस माया दी सेवा कर दा है इस माया उसे नों ही मार मकंदी है जिनना कोई ज्यादा इस माया दा गुलाम होवेगा जिन्ना कोई ज्यादा इस माया दी सेवा करेगा पाव के उन्ना ही उदा ज्यादा माया दे नल मो होएगा ते जिन्ना ज्यादा मो होएगा माया दे खुसन ते उन्ना ही उनू दुख होएगा ते माया चीज ऐसी है के सदा तो डिकुडे रहनी सकती आउंदी जन्दी रेंदी है ते जद जन्दी है ता दुख जरूर दिन्दी है गुर्मुख कोई गारडू तिन मलदल लाई पाए नानक से युबरे जे सच रहे लिवलाई गारडू तो पाव है मंतर जननवाड़ जिस प्रकार अपा जोगी कह लेए एक जोगी है जो बीन बजाके सपनु कबू कर लेंदा है इस माया रूप सपनी दे लई गुर्मुख हो जाना जोगी होन बराबर है कोई विरला मनुख जिड़ा गुर्मुख बन जानदा है ओ इस सपनी दे जैरदा मंतर जनन लगदा है ओ इन्नू चंगी तरा माल के पैरा हेट सोट लेंदा है हे नानक इस माया सपनी तो ओही बचे ने जो सच्चे प्रभु विच सुर्त जोड़ देने बओडी टाड़ी करे पुकार प्रभु सुनाए सि अंदर तीरक होए हे पूरा पाए सि जदो मनुख टाड़ी बन के अरदास करता है ते प्रभु नू सुनानदा है ता मनुख दे अंदर तीरज आंधा है माया मो ते होमें दूर हुन दे हन ते पूरा प्रबु इसनों मिलदा है जो तुर लिखे आलेख से कर्म कमाए सी जाहो वै खस्म दयालतां महल कर पाए सी तुरों भाब के पिशली कीती हुई सिफ्त सलाद अनसार हुन तक तुसी जिन्ना जीवन जयाँ चुके हूँ उदे च की सिख्या की नहीं सिख्या उदे अनसार जो पगती दा लेख तो अटे मत्थे ते उगरदा है ते उहो जहे पाव के सिफ्त सलाद वाले काम जदो मनों का करदा है इस तरह जदो खस्म प्रबु दयाल हुनदा है ता इसनो प्रबु दा मैल रूप असल का रलाब पेंदा है सो प्रब मेरा अत वड़ा गुर्मुख मिलाए सी गुरु साब कहिंदे पर मेरा ओ प्रबु है बहुत वड़ा मिलदा गुरु दे राही है सलोक महलाती जा सबना काश व एक है साद ही रह हजूर सव जीव इस्तरियां दा खस्म एक परमात्मा है जो सदा ही इना दे अंग संग रेंदा है पर हे नानक जो जीव इस्तरिय उस्ता हुक्म नहीं मन दी उदी रजा विच नहीं तुर दी उसनो ओ खस्म हिर्दे कर विच वस्ता होया भी किते दूर वसदा जापदा है देखोए थे एक महीन जिहा फर्क असी जरूर समझिए एक गलते गुरु साब ने इस अंगदी गुरवानी दिया पहलियां पंक्तियां विच ही कह देती सी के प्रब संसार उपाए के वस अपने कीता ये सारा संसार प्रबु दे अपने वस विच है इस संसार दे जीव की कर देने ओ प्रमात्मा दे हाथ वस है प्रमात्मा ही है जो किसे नू अपना हुक्म मनाँदा है ते किसे नू नहीं मनाँदा हुक्म दो प्रकार देने एक ते ए कि जीब उस प्रमात्मा दे हुकम दे बंदे हुए है ओही कर देने जो प्रमात्मा उना तो करवांदा है दूसरा ए है कि ओदे विच्वी एकना पासों प्रमात्मा अपनी पगती करवांदा है ते एकना पासों नहीं करवांदा असल हुकम जो चाहत है उस प्रमात्मा दी अपने जिस फैसले नूँ ओ प्रमात्मा वदीक मनदा है ओ है अपनी पगती करवाउनी गुर्मुख बनाउना किसे मनुख नू पर बनाउन्दा उसे नू है जिसनू ओ चाउन्दा है ते जिस्ते ओदी मेहर नहीं हुन दी जो गुर्मुख नहीं बनदा जो ओदे एस हुकम नू पगती वाले हुकम नू नहीं मनदा ओदे ले यो प्रमात्मा नेडे हुनदा होया भी दूर है जिस परकार सी किया कि दोहां कल्ला दे विच फर्क बड़ा महीन है जो प्रमात्मा दी पगती वाले हुकम नू नहीं मन रहा ओभी कोई अपने आप तो मना नहीं कर रहा प्रमात्मा दा ओदे ले एक हुकम ये भी है कि तू पगती नहीं करनी तू गुर्मुख नहीं बनना शायद इहे दोहां दे विचला फर्क समझाओं दे लई है कि जो गुर्मुख है ओ इस परकार अनंदत रेंदा है कि जो गुर्मुख नहीं है ओ अनंदत नहीं रेंदा है ओ संस्य दे विच रेंदा है कि जो गुर्मुख है उसनों प्रभू अपने अंग संग दिसदा है जो गुर्मुख नहीं है उन्नों नेडे वस्ता होया प्रभू भी नजर नहीं होंदा अगली पंक्ती इस गलनों होर भी सपष्ट कर देंदी है हुक्म भी तिना मनाए सी जिनको नदर करे हुक्म मन सुख पाया प्रेम सुहाग्न होए हुक्म भी ओ प्रमात्मा उन्हा ही जीविस्त्रियां तो मनांदा है जिना उते मिहर्दी नजर करदा है जिसने हुक्म मन के सुख हासल कीता है ओ प्रेम वारी जंगे पागाँ वारी हो जान्दी है महलाति जा रैन सबाई जलमुई कांत ना लायो पाओ नानक सुख वसन सुहाग्नी जिन प्यारा पुर्ख हर राओ जिस जीविस्त्री ने कंत प्रभु नल प्यार ना कीता ओ जिन्दगी रूप सारी रात साडमुई उदी सारी उमर दुखा विच लंगी पर हे नानक चिनादा प्यारा अकाल पुर्ख खसम है उपा गावालियां सुख नाल सौंधियां हन जिन्दगी दी रात सुख नाल गुजार दियां हन पौडी सब जग फिर मैं देखिया हर इको दाता उपाई कि तैना पाई है हर कर्म विधाता गुरू सब कहिंदे मैं सारा संसार टोल के वेख लिया है एक प्रमात्मा ही सारे जीवान दाता देन वाला है जीवान दे कर्मा दी बिद बनान वाला ओ प्रभू किसे चतुराई स्यान पनाल नहीं लबदा उपाई कितैना पाई है हर कर्म विधाता गुर शब्दी हर मन वसाए हर सहचे जाता सिर्फ गुरू दे शब्द दुआरा हिर दे विच वसदा है ते सौखा ही पछाने आ जा सकता है अंदरों त्रिशना अगन बुजी हर अमरत सर नहता वड़ी वड़े आई वड़े की गुर्मुख बुलाता जो मनुख प्रभू दे नाम अमरत दे सौवर विच नौदा है उस दे अंदरों त्रिशना दी अग बुज जान्दी है ए उसे वड़े दी वड़े आई है के जीव पासों गुरू दे राही अपनी सिफ्त सला करवंदा है स्लोक महलाती जा काया हांस क्या प्रीत है जे पाया ही छड़ जाए एस नो कूड बोल के खवाली है जे चल द्यान आल न जाए सरीर ते आत्मा दे रिष्टे दी गल सरीर ते आत्मा दा कच्चा जया प्यार है अंत वेले ए आत्मा सरीर नो डिगे नो इशड के तुर जानदा है जदों आखर तुरन वेले ए सरीर नाल नहीं जानदा ता इसनो चूट बोल बोल के पालन दा की लाब चूट बोल बोल के पालन दी गल गुरु साब करदेने इस गल बल इशारा है के मनोक सारी उमर अपने सरीर नो सोना बनाओन ते अपने दिख नो सुधारन ते लगया रेंदा है बड़ा ते अन रखदा है अपने सरीर दा इस सरीर ने ओधे नाल भी जाना नहीं होंदा यह से ही परसेस दे उते यह से ही वर्तारे दे उते गारु सभा स्वार चकदे ने कि इस नो कूड बोल के खवाली है जे चल देना नाल ना जाये केंदे की फैदा चूट बोल बोल के इस सरीर नूँ पालन दा जदो इन्हें नालते जाना नहीं काया मिट्टी अंद है पौने पुछो जाए होता माया मोहिया फिर फिर आवा जाए सरीर ता केंदे मिट्टी समझो ग्यान हीन है चूट बोल बोल के इसनू पालेया आखर जड़ा लिखा है और जीव आत्मा तो ही मंगया जानता है जीव आत्मा नूँ जे पुछो के इस सरीर पालन विची क्यों लगा रहा ता इस दा उत्तर ए है के जीव आत्मा आखदा की मैं माया दे मो विच फसेया मुड मुड जनम मरन विच प्यार हा इत्ते फिर तूँ एक गलसी जानिये सरीर ते जीव आत्मा दा जड़ा विशोड़ा है और एक बारी होने जदो मौत आउंदी है उस वरतारे नूँ उस विशोडे नूँ उसी मौत आखदे हा ओ मरना एक बार है उस मरने तो बात जदो प्रमात्मा जीव आत्मा तो लिखा जो ख़ा पुछदा है गुरु साब इत्ते जिकर कर देने के ओस वक्त जीव आत्मा कहिंदा है कि मैं सरीर नूँ चूट बोल बोल के ताँ पाल दा रहा क्योंकि मैं माया मोद अदीन सी मैं जन मरनन दे चक्र विच प्या हुए सी ओस मौत तो पहला ही ओ जीव आत्मा जनम मरनन दे चक्र विच प्या हुए सी ऐ गलत त्यां देन जोग है पाल के असी अपना एफ जीवन जो नित दा गुजार दे पए हैं ज़दो असी सरीर के ताउर ते जीवत हाँ जदों साथे सरीर अते जीव आतमादा भी शोड़ा नहीं होया होया उदों भी असी जनम मरन दे चक्कर विच पए होयां ते ए चक्कर फिर ओही है के जद असी खुश हाँ हाँ पक्खी मानसिक अवस्था विच हाँ ता असी जीवत हाँ ते जदों ही असी दुखी अदास जा चिंतत हुन दे हाँ पाव के नापक्खी मानसिक अवस्था विच हुन दे हाँ ता असी मर जान दे हाँ असी मरे होय हुन दे हाँ ए जनम मरन दा जड़ा चक्कर है ये एक दिन दे विची पतानी कि नेवार असी हंड़ों दे हां सो जीव आत्मा तो जदो लिखा जुखा पुछा जावेते ओ कहिंदा है कि माया मोद अधीन मैं जनम भर्न दे केड़ विच प्यार रहा इसे करके इस स्रीर नू चूट बोल बोल के पाल दा रहा नानक हुक्म न जातो खस्म का जे रहा सच समाई हे नानक मैं खस्म दा हुक्म ना पच्छानया जिस दी बरकत नाल मैं सच्चे प्रभु विच टिक्या रेंदा इस दे नाल ही श्री गुरू गरांद साहिब जी दे पंच सो दस में अंग दी गुर्बानी दी विच असी प्रभु दे हुक्म ते जीव आत्मा ते स्रीर दे रिष्टे बारे जानया प्रबू दे हुकम दे गल कर दे हो यसी ये जाने कि दो प्रकार दे हुकम ने दोहां दे विच बड़ा महीन जया अंतर है एक हुकम ते एह है कि सारे ही जीव उस प्रबू दे हुकम दे विच तुर देने कोई भी ओदे हुकम तो बाहर नहीं जीव जो कुछ भी करदा है प्रबू दी रजा नाल ही करदा है ओगल वक्री है कि किसे नूँ प्रबू इनीक समझ देंदा है कि ओइस गल नूँ मन के चालदा है कि मैं प्रबू दी रजा विच ही करदा है जो भी करदा हैं ते एकना नूँ प्रभू एस समझ नहीं देंदा ओ मनमख हुए हुए एही समझ दे रहें देने कि मैं जो कुछ भी अपने जीवन विच करदा हां अपनी समझ नाली करदा हां पर उन्नू ए नहीं पता हुनदा वो इसकानो अग्यान हों देने कि जेसे समझ दी तुसी गल कर देपैयों वो समझ तुह नू परमात्मानी भी द्ती होई है ते तूसरा हुकम एह है कि परमात्माने किसे नू गुर्मुख बनाओ नै कहें मनमुख बनाओ इंदे ज़सी कहसा करते हैं कि असल दे बिचते प्रमातमा दा हुकमे थे एह है कि तुसी गुर्मुख बनो पर जिड़े मनमुख ने उना नू प्रमातमा उस पर कारदी समझ बक्षद है कि उन मनमुख बन नते ते जे दो हो मनमुख बने होगे निक तया दा मतलब कि परमातमादा ओ. हुक्म के तुसिक और मुख्म बनो हो उना ने नहीं adesso हो पर ओंपनी मर्जी नाल नहीं है ये गल समझनी बहुत जरूरी है कि जे उना ने परमातमादा ओ. होग्मन नहीं 되고 होया तक ओ. की दोहां करना दे विचे फर्क बड़ा महीन है जिन्नीक समझ प्रमात्माने से अनु बक्षियों दे अनुसार कोशिश कीती है उमीद कर दे हां तो अनु का लगा समझ दे विचे जरूर लगी होएगी ते इते ही इस वीडियो दी कर दे हैं जी समापती बलाव फते वाहि जी की फते